Aditya vlog नाम तो आपने सुना होगा दोस्तों, जिस बच्चे ने सिर्फ चंद दिनों में अपने चैनल पर बहुत अच्छा मुकाम हासिल किया है। लेकिन दोस्तों आप इस भाई का जो है छोटे बच्चे का Account Ha*ked किया जा रहा है। दोस्तों मैं उन सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा जो लोग ये काम कर रहे हैं, प्लीज इस बच्चे के साथ ऐसा मत करो यार। भाई इस बच्चे ने मेरे पास कॉल किया और तरह तरह से इसका Account Ha*ked किया जा रहा है, एक्सेस करने की कोशिश की जा रही है दोस्तों।
और जो मेरा बिजनेस Account है वो लगभग मानिए तो हैक ही हो चुका है, जो कि लगता है जैसे मानो हैक हो चुका है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो मेरे पास बीस से हाँ बीस बार लगभग जो है नोटिफिकेशन आया और बहुत ज़्यादा बार आया है, मतलब एक ही लोकेशन से बहुत ज़्यादा बार आया है। तो।
तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके साथ भी कभी ऐसा होता है, अगर आप भी YouTube पर नए नए ग्रो होते हैं तो किन गलतियों की वजह से इन भाई का चैनल एक्सेस किया जा रहा है, हैक करने की कोशिश की जा रही है और शायद एक छोटी सी गलती, एक छोटी सी गलती इन्होंने कर दी ना तो इनका चैनल दूसरे के कंट्रोल में चला, चला जाएगा और दूसरा कोई इनके चैनल को एक्सेस कर लेगा। दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर है ना तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज इस वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि बहुत बड़ी चीज दोस्तों बताने वाला हूं। आप देख सकते हैं Aditya vlog, इन भाई का मेरे पास कॉल आया और काफी ज्यादा परेशान थे, ये रो भी रहे थे कि भैया मेरे साथ क्या हो रहा है। तो मैंने कहा नहीं, ये वीडियो मैं बनाना चाहता हूं, अपने सब्सक्राइबर को जरूर बताऊंगा कि आखिर जिन्होंने ये गलती की है इन्होंने, वो आपको नहीं करनी है। आप देख सकते हैं यहां पर स्क्रीनशॉट शेयर करना चाहूंगा इनके चैनल को कहां कहां से एक्सेस किया जा रहा है, कहीं दिल्ली से, कहीं एमपी से, कहीं यूपी से, कहीं बिहार से, पटना से, हर जगह से एक्सेस किया जा रहा है। इनके फोन पे तरह तरह के नोटिफिकेशन आ रहे हैं। जो प्रॉब्लम है बहुत बड़ी है दोस्तों। आखिर क्यों जब कोई ऊपर जाता है तो उसके पीछे लोग क्यों पड़ जाते हैं, आखिर क्यों फ्री में सब कुछ लेना चाहते हैं। दोस्तों इसने मेहनत की, कैसे भी करके, बाई लक कैसे भी करके इनका चैनल अगर ग्रो हुआ है तो आखिर लोग इसके चैनल को क्यों अपने हाथ में हथियाना चाहते हैं, क्यों उसका चैनल हैक करना चाहते हैं दोस्तों। तो मैं इस भाई से मैंने बोल दिया है जो इन्होंने गलती की थी स्टार्टिंग में वो आपको नहीं करनी है, वरना आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। अगर ये छोटी सी भी मिस्टेक कर दिए, अगर सिर्फ एक बटन दबा दिया, यस कर दिया ना, तो दोस्तों इनका चैनल हैक हो सकता है और दूसरा कोई भी इनके चैनल को एक्सेस कर सकता है। तो अगर आप एक यूट्यूबर है दोस्तों, अब आपको क्या करना है, इन्होंने क्या गलती की थी जो आपको नहीं करनी है। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज जितने भी लोग अगर ये वीडियो उन तक जा रही, जो लोग इन, उसके उस छोटे से बच्चे के Account को एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं, हैक करने की कोशिश कर रहे हैं, तो प्लीज यार ऐसा मत करो। प्लीज जो करना है अपने पैरों पे खुद के बल पे करो, किसी का Account Ha*ked करके ऐसे करके ये अच्छा काम नहीं है। वो छोटे से गरीब सा बच्चा है यार, उसके घर में इतनी गरीबी है, गरीबी में पला बड़ा है, अगर वो कुछ कमा रहा है, कुछ काम कर रहा है, अब आया है इंटरनेट पे, तो आखिर क्यों उसके पेट मार, पेट में, पेट में लात मारने का काम कर रहे हो यार।
मुझे काफी गुस्सा आ रहा है क्योंकि जो लोग ये काम कर रहे हैं प्लीज ये स्टॉप कर दीजिए। और आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, आप अगर अपने चैनल बनाते हैं, अगर आपको नॉलेज नहीं है इन सब चीजों के बारे में, तो अपने डिस्क्रिप्शन में या फिर अपने अबाउट सेक्शन में, चैनल के डिस्क्रिप्शन में कभी भी अपनी वो वाली ईमेल आईडी बिल्कुल मत डालना जो आप अपने चैनल पर, जिससे चैनल आपका बना हुआ है, प्लीज। क्यों? क्योंकि अभी ये बच्चा है, इसके साथ यही प्रॉब्लम हुई है, इसने अभी वहां पर बिजनेस ईमेल आईडी अपने डाल दी थी, वो भी इनके जो रिलेटेड थी इनके चैनल से, इनके एडसेंस अकाउंट से, और अब लोग उसी को ईमेल आईडी डाल के तरह तरह के तरीके से फॉरगेट करके पासवर्ड एक्सेस लेना चाह रहे हैं, ताकि अगर ये बच्चा गलती से भी थोड़े से भी अगर क्लिक कर देता है तो इनका चैनल एक्सेस किया जा सकता है, हैक हो सकता है दोस्तों। तो अगर आप, आप भी एक नए यूट्यूबर है, अगर आपका भी चैनल ग्रो होता है दोस्तों, तो प्लीज ये गलती मत करना, कभी भी अपने जो आपका डिस्क्रिप्शन है या फिर अबाउट सेक्शन में अपनी वो वाली ईमेल मत देना जहां जो आप अपने चैनल पर यूज कर रहे हैं, जिससे आपने चैनल बनाया है या फिर जिससे आपने एडसेंस अकाउंट बनाया है दोस्तों। तो ये जानकारी थी छोटी सी कि एक छोटे से बच्चे के साथ बहुत गलत हो रहा है, प्लीज इसको स्टॉप करो। और कोई भी कभी भी ये काम कर सकता है दोस्तों, तो प्लीज अपने चैनल पर कभी भी वो ईमेल आईडी मत यूज करो। और इस भाई से मैंने बता दिया है कि अपनी जो ये ईमेल आईडी है जो भी आप यूज कर रहे हो वो अपने डिस्क्रिप्शन में नहीं डालना है, और अपने सेटिंग पे जाके, अकाउंट्स पे जाके उस ईमेल आईडी को अपने फोन से रिमूव कर देना है। तो मैंने इनको तो बता दिया, लेकिन आपको भी बता रहा हूं, प्लीज यार ये काम बिल्कुल सही नहीं है यार, क्यों आखिर क्यों कर रहे हो? मुझे काफी बुरा लगा, तो मजबूरी थी मेरी कि ये वीडियो बनानी पड़ी कि आखिर आपको भी कुछ नॉलेज मिल जाएगी इससे कि अगर ये छोटे से बच्चे के साथ ऐसा हो रहा, क्योंकि इंटरनेट पे लोग फ्रॉड करने के लिए बहुत ज्यादा एक्टिव हो चुके हैं, वो हथियाना चाहते हैं, दूसरे का जो सक्सेस है उसको हथियाना चाहते हैं, गलत गलत तरीके से हथियाना चाहते हैं। तो प्लीज यार ऐसा मत करो, इस छोटे से बच्चे के गरीब के पेट में लात मत मारो यार। आशा करता हूं जो मैंने इंफॉर्मेशन दी आपको काफी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद, जय भारत।